दोस्तों, जब भी नाम आता है कड़ी का और सबसे पहले याद आती है अपनी माँ की। और कड़ी बनाना मतलब बिल्कुल माँ के हाथ की कड़ी खाने को मिल जाए तो क्या ही कहने। और कुछ ट्विस्ट लेकर आई हूँ कड़ी में जो बहुत ही बढ़िया स्वाद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और मीन वाइल साइड में यहाँ पर हस्बैंड भी कुछ बना रहे हैं मखाना और मखाने को घी में सेक कर गुड़ डालकर। और मैंने यहाँ पर लिया है थ्री फोर्थ कप लिया है बेसन और बड़ी तपेली में डाला है मैंने यहाँ पर दही। और इस दही में हम डाल देंगे बेसन को और इसको हम विस्कर की सहायता से अच्छे से विस्क कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे, कोई गुठली ना रहे। तो पहले यहाँ पर दही बेसन को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मैं यहाँ पर लस्सी या फिर छाछ भी लेंगे हम कढ़ी बनाने के लिए। उससे क्या होता है ना, कढ़ी में खट्टा मीठा स्वाद आता है, बहुत ही बढ़िया कढ़ी बनती है। जब तक कढ़ी में खट्टापन ना हो तो कढ़ी का स्वाद नहीं आता। तो मैंने यहाँ पर दही, ये लस्सी भी डाल दी इसमें, लस्सी या फिर छाछ। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बहुत ही बढ़िया सा इसका हम घोल बना लेंगे। और इसमें मैं यहाँ पर डालूँगी तीन कप पानी। तो यहाँ पर तीन कप डालेंगे पानी, बहुत ही बढ़िया कढ़ी बनेगी दोस्तों आपकी। एक बार यदि आपने इस तरह से कढ़ी बना ली ना, सारे तरीके आप भूल जाएँगे। और यहाँ पर ना थोड़ा सा इस घोल को आप थोड़ा टेस्ट कर लें कि आपको कढ़ी खट्टी पसंद है या फिर थोड़ी सी नॉर्मल। किसी किसी को ज़्यादा खट्टी कढ़ी पसंद होती है, किसी किसी को नॉर्मल कढ़ी, तो उसके अकॉर्डिंग आप इसमें पानी डालिए। मैंने यहाँ पर इसको टेस्ट कर लिया था थोड़ा सा। और मीन वाइल मैंने यहाँ पर लिया है मेथी, क्योंकि आज मैं बनाऊँगी मेथी वाली कढ़ी जो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी और विंटर में ऐसी गरम गरम मेथी वाली कढ़ी बहुत ही अच्छी लगती है। और साइड में यहाँ पर मैं अपने हस्बैंड की भी हेल्प करा रही थी क्योंकि वो बना रहे हैं ये गुड़ और ये मखाने वाले, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी बनाया था उन्होंने बच्चों के लिए और बहुत ही अच्छे थे ये भी। और मैं यहाँ पर इसमें तड़का लगाऊँगी कढ़ी में यहाँ पर प्याज का, बहुत ही अच्छी बनेगी। तो मैं यहाँ पर प्याज को चॉप कर रही हूँ, साथ ही मैंने यहाँ पर लहसुन भी ली हुई है। और गर्मी में ना ये, सॉरी, ठंड के समय ना ये कढ़ी ना बहुत ही अच्छी लगती है, बिल्कुल सूप की तरह, जो आपके गले को बहुत राहत मिलती है। गरम गरम कढ़ी पीने से ना आपका जो गला थोड़ा सा ऐसा हो जाता है ना, वो भी ठीक हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर सब कुछ चॉप कर लिया है और कढ़ाई में मैंने यहाँ पर डाला है ऑयल या फिर घी आप डाल सकते हैं। और हींग अच्छा डालिएगा, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है हींग से कढ़ी में। और कड़ी पत्ता मस्ट है, ये भी आप ज़रूर डालिएगा। और मैं यहाँ पर डाल दी, कड़ी पत्ता डाल दिए हैं, दो सूखी लाल मिर्च या फिर आप हरी भी डाल सकते हैं। और डालेंगे इसमें हम थोड़ा सा मेथी दाना, बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा दोस्तों, बिल्कुल भी चीज़ स्किप मत कीजिएगा। मैंने यहाँ पर तड़का लगाया है, थोड़ा सा मैंने यहाँ पर राई और डाल दिया है इसमें जीरा, और इसमें हम डाल देंगे लहसुन और ये प्याज।
और लहसुन प्याज डालना दोस्तों टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो इसमें डालिए, अदरवाइज स्किप भी कर सकते हैं। बट आप एक बार इस तरह से बना के देखिए कढ़ी को, बहुत ही अच्छी आपकी कढ़ी बनेगी। विंटर में ना ये कढ़ी बहुत ही अच्छी लगती है। तो इसको मैंने यहाँ पर इसको पका लिया है प्याज को, और इसमें मैंने यहाँ पर मेथी को ना अच्छे से बारीक बारीक चॉप कर लिया है, वो इसमें मैंने डाल दिया है। और मेथी को भी हम सॉफ्ट होने तक पकाएँगे ताकि मेथी हमारी सॉफ्ट हो जाएगी। और इसमें डाल देंगे हम मसाले अब। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और डाले हैं इसमें मैंने हल्दी पाउडर और यहाँ डाला है मैंने इसमें नमक और इसको हम मिक्स कर लेंगे। तो मेथी हमारी बहुत ही अच्छी सॉफ्ट हो गई है और मेथी वाली कढ़ी ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है दोस्तों, एक बार आप ट्राई करना और बहुत ही बढ़िया इसकी खुशबू आ रही थी। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है, लो टू मीडियम फ्लेम पर कीजिएगा। और दोस्तों यदि आपको आज का मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और उसके बाद इस घोल को मैंने एक बार और मिक्स कर लिया ताकि बेसन जो है बैठ ना जाए और इसमें हम डाल देंगे। और बिल्कुल भी कढ़ी दोस्तों नहीं आपकी फटेगी, कुछ भी नहीं होगा और इतनी ज़बरदस्त कढ़ी बनेगी ना कि आप सारे तरीके भूल जाएंगे। इसको हम मिक्स कर लेंगे और इसको हमें अच्छे से बॉईल करना है और इसको अच्छे से उबालना है। चार से पाँच इसमें जब तक बॉईल ना आ जाए इसको अच्छे से हमने बॉईल करना है। तो बॉईल करने से ना कढ़ी थोड़ी फूल जाती है। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको बॉईल कर लिया। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर और डाला क्योंकि मुझे हल्दी पाउडर कम लग रहा था। और काला नमक ज़रूर डालिए कढ़ी में, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। मैंने यहाँ पर डाल दिया काला नमक इसमें, इसको मैंने मिक्स कर लिया अच्छे से, मैंने इसको बॉईल कर लिया पाँच से छः बार जब तक इसमें बॉईल ना आए। और मैं यहाँ पर थोड़ा तड़का लगाऊंगी इसमें बढ़िया सा, ताकि इसमें सौंधापन आएगा कढ़ी में। तो मैंने यहाँ पर दीपक को ना ऐसे गर्म कर लिया है ताकि मैं और इसमें डालेंगे आधा चम्मच मैंने घी डाला है और मैं यहाँ पर घी डाल दिया और अच्छे से गर्म होना चाहिए मतलब, और बहुत ही बढ़िया स्वाद आएगा। मैंने यहाँ पर इसमें थोड़ा सा डाल दिया था राई और जीरा डाल दिया, और आप चाहो तो हींग भी इसमें ऐड कर सकते हैं, पर हींग मैं ऑलरेडी डाल चुकी थी इसमें। और यहाँ पर मेरी बेटी ना हींग में ये रा, राई के दाने में डाल दी थी लाल मिर्च, इसलिए थोड़ा लाल लाल लग रहा है आपको। और इसको यहाँ पर किसी आप गंजी या तपेली में इसको रख दे इसे, और इसके ऊपर हम डाल देंगे कढ़ी को। और बहुत ही बढ़िया बनी थी दोस्तों कढ़ी। इसको तो मैंने यहाँ पर बनाया था मक्का की रोटी के साथ खाया था। मेरी माँ ने बहुत हमें खिलाया दोस्तों बचपन में मक्का की रोटी और कढ़ी हमने बहुत खाया है और आज मैंने वही शेयर किया है और बहुत खाया है दोस्तों, बहुत स्वादिष्ट लगता है खासकर विंटर के समय। और दोस्तों मैंने आपके साथ recipe शेयर की है कि मक्का की रोटी की मक्का की रोटी हम कैसे बनाएं, तो ज़रूर से देखिएगा। देखिए गर्मा गर्म कढ़ी और मक्का की रोटी।